आपका मन आपका नौकर है, हाँ या ना? आपने उसे अपना दुश्मन क्यों बना लिया है? कड़वाहट, गुस्सा, नफरत, ये सभी वो जहर हैं जिन्हें पीते आप हैं और उम्मीद करते हैं कि कोई और मर जाए। जीवन ऐसे काम नहीं करता। इसके बारे में कुछ कीजिए। दुनिया में जाने से पहले इसे ठीक कीजिए। एक बार शंकरन पिल्ले को, आप किसी की बीमारी पर हंस रहे हैं, यह अच्छी बात नहीं है। शंकरन पिल्ले को स्थायी टीबी हो गई, ट्यूबरकुलोसिस। तो वो डॉक्टर के पास गया। वो बीमार तो काफी समय से था, लेकिन परेशानी बढ़ गई तो वो गया। डॉक्टर ने एक्सरे लिया और देखा कि फेफड़ों में बड़े छेद थे। वे बोले, आपको इसी वक्त अस्पताल में भर्ती होना होगा, एक छोटी सी सर्जरी करनी पड़ेगी और आपको कम से कम छह महीने अस्पताल में रहना होगा और पचास हजार डॉलर का खर्चा होगा। शंकरन पिल्ले बोले, नहीं, बिल्कुल नहीं, पचास हजार तो मेरे पास बिल्कुल नहीं है, छह महीने बिल्कुल नहीं, मैं आपको सौ डॉलर दे सकता हूँ, आप क्या कर सकते हैं अभी? डॉक्टर ने उसकी तरफ देखा, एक्सरे की तरफ देखा, उनको देखा, फिर एक्सरे को देखा और बोले, सौ डॉलर में मैं आपका एक्सरे ठीक कर सकता हूँ। हो सकता है कि आपने अपने सिस्टम में शारीरिक नुकसान पहुँचाया हो, आपको बीमारी हो जो आपके विचारों की वजह से हो। ऐसा बिल्कुल संभव है, क्योंकि आप मनोदैहिक हैं। जो मन में होता है वो हर हाल में शरीर में भी होता है।
लेकिन जब नुकसान शरीर में प्रकट हो जाता है तो उसे विचारों से दूर करने की कोशिश बस सोच ही हो सकती है। मैं ये नहीं कह रहा कि यह संभव नहीं है, लेकिन आपके पास सिर्फ एक जीवन है, इसलिए ऐसा रिस्क नहीं लेना चाहिए। आप विचारों की प्रक्रिया की भी मदद लेना चाहेंगे, लेकिन नहीं, मैं बस बैठकर इसे विचारों से मिटा दूँगा। आप शायद विचारों से खुद को मिटा दें। इसीलिए ऐसी कोशिशें मत कीजिए। बीमारी हो या सेहत, रोग हो या निरोग, आपको अपने मन में उथल-पुथल करने की कोई जरूरत नहीं है। आपको इस जीव को पीड़ा देने की कोई जरूरत नहीं है। बीमारी होगी या नहीं होगी, यह बात की बात है, लेकिन आपको इस जीव को दुख देने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि एक तरह से ये एक बेबस जीव है। देखिए, अगर मैं आपके पीछे एक गर्म लोहे की छड़ी लेकर भागूं तो आप भागने की कोशिश करेंगे, आप मदद मांगेंगे, आप ये सभी चीजें कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए आप एक लोहे की छड़ी इसमें डालने लगें तो यह कहाँ भागेगा? अगर आप बच्चे भी हैं तो भी आप कुछ सुरक्षा करेंगे। हाँ, पाँच छह साल का बच्चा भी कुछ सुरक्षा करता है, पर यहाँ कोई सुरक्षा नहीं है। आप इसके साथ जो भी बकवास करते हैं, इसे बस उससे गुजरना पड़ता है, बचना असंभव है। तो यह अंदर फंसे एक भ्रूण को दुख देने की तरह है। आप उसे मारने लगे, बिल्कुल वैसा ही है। हाँ, सबसे भयंकर दुख देने का तरीका, सबसे भयंकर यातना खुद को दुख देना है, क्योंकि यह पूरी तरह से बेबस जीव है। बाकी सभी, चाहे वो जितने भी बेबस हों, वो अपनी कुछ ना कुछ सुरक्षा करते हैं, है ना? हाँ, अगर आप नींद में हो तो सबसे कमजोर इंसान भी आपको दर्द दे सकता है। हाँ या ना? ऐसा होता है, है ना? कोई कमजोर है, आप उन्हें परेशान करते रहे, एक दिन आप सो रहे थे तो उन्होंने बदला ले लिया। वो कुछ कर सकते हैं। सबसे कमजोर इंसान भी, एक बच्चा भी आपको कुछ कर सकता है, लेकिन ये बिल्कुल बेबस है। तो आपको इसे परेशान करने की कोई जरूरत नहीं है, चाहे आपको कोई बीमारी हो या ना हो। अगर आपको बीमारी हो चुकी है, अगर आप उस स्थिति में आ चुके हैं कि आपने सिस्टम को नुकसान पहुँचा लिया है, तो बेहतर होगा कि हर संभव तरीके से उसका समाधान किया जाए। हाँ, आपको अपनी बकवास हर हाल में रोक देनी चाहिए।
लेकिन अगर सिस्टम को दवाओं, सर्जरी और अन्य चीजों की जरूरत है तो वो सब किया जाना चाहिए। बस विचारों से उसे ठीक करने की कोशिश, क्योंकि आप उसे मन के द्वारा लेकर आए थे, तो ऐसा मत सोचिए कि आप इसे मन के द्वारा मिटा सकते हैं। संभव है, मैं ये नहीं कह रहा कि हो ही नहीं सकता, मैं सौ प्रतिशत ना नहीं कह सकता, यह संभव है, लेकिन आप ऐसी कोशिशें मत कीजिए, क्योंकि हो सकता है आप खुद को मिटा लें। एक सीमा पार हो जाने के बाद कोई आपकी मदद नहीं कर सकता है ना? हाँ, आपके डॉक्टर भी एक स्थिति के बाद हार मान लेते हैं, है ना? एकमात्र लोग जो हार नहीं मानते वो हैं बीमा policy वाले। बाकी सभी किसी स्थिति के बाद हार मान लेते हैं। सिर्फ इंश्योरेंस वाले हार नहीं मानना चाहते, क्योंकि वो आप जानते हैं। तो
Keeping your mind life-friendly is definitely your business.
मन को जीवन में मददगार बनाना हर हाल में आपका काम है। आपका मन इस जीवन का मददगार होना चाहिए, है कि नहीं? उसे जीवन की मदद करनी चाहिए। आखिरकार मन आपका नौकर है, हाँ या ना? आपने उसे अपना दुश्मन क्यों बना लिया है? अगर आप ये नहीं जानते कि आपके लिए काम करने वाले लोगों से कैसा व्यवहार करें तो वो आपके दुश्मन बन जाएँगे। इस बारे में कोई गलतफहमी मत रखिए, इस बारे में कोई शंका मत रखिए। ऐसा होता है, है ना? हम्म? अगर आप अपने बच्चों से ठीक व्यवहार ना करें तो वो आपके दुश्मन बन जाएँगे। आपको कोई शक है? नहीं, वो मेरा बेटा है, वो ऐसा नहीं करेगा। कोई शक मत रखिए, वो ऐसा करेगा। अगर आप ठीक व्यवहार ना करें तो वो आपका दुश्मन बन जाएगा, हाँ या ना? हाँ या ना? जीवन ऐसा ही है। अब आपका मन, जो इतनी शक्तिशाली, खूबसूरत और जादुई चीज है, आपका दुश्मन क्यों बन गया है? हमें यह चीज समझनी होगी, चाहे आपको कोई बीमारी हो या होने वाली हो, जो भी हो, अब यह समझने का समय आ गया है, है कि नहीं? हम्म? आपको समय बर्बाद नहीं करना चाहिए, क्योंकि विचारों से बीमारियाँ करवाना और विचारों से उन्हें दूर करना यह कोई मजाक नहीं है। इसमें जीवन खर्च होता है। जब बीमारी हो जाती है तो वो आपको हमेशा उलझाए रखती है। आप आराम से बैठकर आध्यात्मिक बातें नहीं सुन पाएँगे, सब कुछ छिन जाएगा। आप अस्पताल की लाइन में बैठे होंगे, हाँ या ना? यह कोई मजाक नहीं है।
ये मजाक नहीं है। उस स्थिति में पहुँचे बिना आप नहीं समझते कि वो कितनी बुरी है। आप सभी, चाहे आप जितने भी स्वस्थ हों, हर महीने अपने शहर के एक बड़े अस्पताल में जाएँ। आपको वाकई में जाना चाहिए, आपको जाकर देखना चाहिए, किसी घटिया मजे के लिए नहीं, बल्कि ये जानने के लिए कि इंसान को क्या-क्या हो सकता है। बस छोटी-छोटी गलतियाँ, उन्होंने कोई बड़ा गुनाह नहीं किया, वो बस हर दिन अपने पेट में थोड़ा एसिड बना रहे थे। उसका नतीजा देखिए। अगर आप हर चीज ठीक से करें तब भी कोई जीवाणु आप में घुसकर समस्या खड़ी कर सकता है, किसे पता है? हाँ, आपने हर चीज ठीक से की, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप हवाई जहाज में यह सोचकर चढ़े कि सभी लोग हैं, लेकिन आपको स्वाइन फ्लू हो गया। वहाँ एक स्वाइन था, आप नहीं जानते। आप हर चीज ठीक से करें तब भी लाखों समस्याएँ हैं, है कि नहीं? हाँ, जीवन की प्रकृति ऐसी ही है कि अगर आप दूध पिएँ तब भी वो जहर बन सकता है, पर अगर आप जहर पीकर अच्छे से जीना चाहें तो मेरी शुभकामनाएँ। मैं यही कह सकता हूँ, है कि नहीं? अगर आप अच्छा खाना खाएँ तो भी वो आपके पेट में जहर बन सकता है, संभव है। आप सबसे अच्छी चीजें खाइए तो वो भी जहर बन सकती हैं। आप जहर खाकर अच्छे से जीना चाहते हैं, मैं बस शुभकामना दे सकता हूँ, क्योंकि ऐसे इंसान के लिए कोई रास्ता नहीं है, है ना? आप जहर बना रहे हैं और अच्छे से जीने की भी उम्मीद कर रहे हैं।
Oh, you need a lot of luck. <laughs>
अरे बहुत किस्मत की जरूरत होगी। हमें सभी सितारों को आपके लिए एक सीधी लाइन में लाना पड़ेगा। सभी सितारे आपके लिए एक सीध में, वरना जीवन आपके लिए फायदेमंद नहीं होगा, वो आपको निगल लेगा। तो कृपया अपने मन को सीधा रखिए, उसे आपके लिए काम करना चाहिए, उसे आपके लिए सुंदर चीजें करनी चाहिए, ना कि बेकार की चीजें। आपका मन बेकार की चीजें क्यों कर रहा है? तो मैं उसे झेल नहीं सकता, मैं उसे झेल नहीं सकता। अगर मैं कड़वाहट पैदा करूँ, कड़वाहट, गुस्सा, नफरत, ये सभी वो जहर हैं जिन्हें पीते आप हैं और उम्मीद करते हैं कि कोई और मर जाए। जीवन ऐसे काम नहीं करता। अगर आप जहर पिएँगे तो सिर्फ आप मरेंगे, कोई और नहीं मरेगा। मुझे उससे नफरत है, मैं चाहता हूँ वो मर जाए, सिर्फ आप मरेंगे, वो नहीं मरेंगी।
है ना? आप जहर पीते हैं और किसी और के मरने की उम्मीद करते हैं, ये ऐसे काम नहीं करता। तो आपको इसे ठीक करना होगा। अगर आपका मन ही आपके खिलाफ काम कर रहा है तो सबसे पहली चीज आप ये कीजिए, आप जो भी चीजें कर रहे हैं उनसे ब्रेक लीजिए, चाहे आप जो भी कर रहे हैं। आप समझे? अपना काम, अपना परिवार, अपनी बकवास, हर चीज से ब्रेक लीजिए और एक उचित स्थान पर जाइए। अगर आप चाहते हैं तो यहां आ सकते हैं या फिर भारत में या कहीं और जाइए, जो भी आपके लिए अच्छी हो। पर इसके लिए कुछ कीजिए। दुनिया में जाने से पहले इसे ठीक कीजिए, है ना? तो एक जगह बैठकर देखिए कि आप इसके बारे में क्या कर सकते हैं, क्योंकि जब आप दुनिया में रहते हैं तो या तो आपको अपने लिए कुछ अच्छा करना चाहिए या फिर अपने आसपास के दस लोगों के लिए। या तो आप खुद को वाकई आनंदित और जीवंत रखिए और दूसरों की परवाह मत कीजिए, उससे फर्क नहीं पड़ता, कम से कम आप तो आनंदित हैं, ये ठीक है। या आप अपने आसपास किसी के लिए कुछ अच्छा कर रहे हैं तो भी ठीक है। कोई भी इंसान जो ना तो खुद के लिए कुछ अच्छा कर रहा है ना ही किसी और के लिए, उसे खुद को इंसान कहने का वाकई कोई हक नहीं है, है ना? प्रकृति ने इतनी बुद्धि और जागरूकता आपके अंदर डाली है, है कि नहीं? हाँ, शायद आप दुनिया में कोई महान काम नहीं कर सकते, उससे फर्क नहीं पड़ता। कम से कम धरती पर प्रेम से रहिए, उतना तो आप कर सकते हैं, है ना? हाँ, शायद आप पूरी दुनिया की सेवा नहीं कर सकते, उससे फर्क नहीं पड़ता, कम से कम आनंद में रहिए। अगर आप आनंद में जीते हैं तो अचानक से आपको पूरी दुनिया खूबसूरत लगने लगेगी। जैसे ही सारी दुनिया खूबसूरत लगेगी, आप स्वाभाविक रूप से हर चीज को एक प्रेम भरी नजर से देखेंगे। यह स्वाभाविक प्रक्रिया है। क्या ऐसा है? अगर आप बहुत आनंद में यहां से गुजरेंगे तो आप जिस भी चीज को देखेंगे वो बहुत सुंदर लगेगी। जब आपको हर चीज सुंदर लगती है तो आप स्वाभाविक रूप से हर चीज को प्रेम से देखते हैं। आप पर दिव्य कृपा है। बस यही करना है। और अगर आप वैसे नहीं हैं तो क्या आपको इसी वक्त कुछ समय निकालकर खुद पर काम नहीं करना चाहिए? नहीं नहीं, मैं कुछ महत्वपूर्ण कर रहा हूं। आप कुछ भी महत्वपूर्ण नहीं कर रहे, क्योंकि जो भी आप करेंगे उसमें आप खुद को ही व्यक्त करेंगे, है ना? हम्म, आपके मूर्खतापूर्ण अच्छे इरादे व्यक्त नहीं होंगे। आप जो हैं वही आपके हर काम में व्यक्त होगा। अगर आपके दिमाग में जहर है तो अच्छे इरादों से आप दुनिया में जहर घोल देंगे। दुनिया में यही हो रहा है। दुनिया में ज्यादा विनाश अच्छे इरादों से हो रहा है, ना कि बुरे इरादों से, है कि नहीं? 1934 में एडोल्फ हिटलर ने हैमबर्ग में एक भाषण दिया।
जिसमें उसने कहा, मैं अपने पूर्वजों का कर्तव्य निभा रहा हूँ। जब उससे यह पूछा गया कि वो लोगों को पकड़कर गैस में क्यों भेज रहा है, और मैं चाहता हूँ कि आप समझें, वो झूठ नहीं बोल रहा था, उसे पक्का यकीन था। और यही सबसे भयंकर चीज है। वो झूठा नहीं है, उसे अपने काम पर पक्का यकीन था, यही उसे ताकत देती थी। थोड़े से समय में जिस तरह से उसने पूरे देश को संगठित किया और सभी को उस चीज में विश्वास दिलाया जिसमें उसे विश्वास था, यह सरल संगठन नहीं है, जबरदस्त संगठन है, है ना? क्योंकि उस इंसान को सौ प्रतिशत यकीन था, उसे यकीन था कि वो सबसे अच्छी चीज कर रहा है जो दुनिया में की जा सकती है। तो आपके अच्छे इरादों से दुनिया में भला नहीं होगा। आप खुद कैसे हैं और आप जैसे हैं वो सिर्फ तभी बदलेगा जब आप उठते, बैठते, चलते और सांस लेते हुए आनंदित रहेंगे। अगर आप ये काम नहीं कर सकते तो बाकी के सारे काम जहर होंगे, आप चाहे जो भी करें। जब आप अपने अंदर खुश हैं, सिर्फ तभी आप अपने आसपास की हर चीज के बारे में अच्छा महसूस करते हैं। जब आप हर चीज के बारे में अच्छा महसूस करते हैं तब आप अपने आसपास के जीवन को समझते हैं और मूल्य देते हैं। वरना इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपके अंदर कितनी नैतिकता है, आपको कितने ग्रंथ याद हैं, आप सबसे भयंकर चीजें करने के तरीके ढूंढ लेंगे। तो सबसे पहला काम, इंसान की सबसे बुनियादी जिम्मेदारी यह है कि वो यहां कैसे बैठा है। क्या आप यहां आनंदित होकर बैठे हैं? क्या यहां बैठे हुए आप में कोई दुख तैयार हो रहा है? ये वो सबसे जरूरी चीज है जिसका आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आती है बाकी की हर चीज, क्योंकि वरना कोई भी चीज वाकई काम नहीं करेगी। प्लीज देखिए, जब भी आप बहुत दुखी होते हैं तो हमेशा ये विचार आता है कि आपको मर जाना चाहिए। आप वैसा नहीं करते, लेकिन विचार आता है, है ना? हाँ या ना? ऐसा कीजिए, 24 घंटे दुखी रहिए। आप हमेशा टीवी या किताब या दोस्तों के साथ अपना मनोरंजन कर लेते हैं। ऐसा मत कीजिए। 24 घंटे बस दुखी रहिए। 24 घंटों में आपको गंभीर विचार आएँगे कि आप मरना चाहते हैं, यह तय है, क्योंकि कोई भी कुछ मिनट से ज्यादा दुख नहीं झेल सकता। कुछ मिनट से ज्यादा होने पर आपको कोई और चीज चाहिए, वरना आप पागल हो जाएँगे, है ना? यह समझना कि दुख कारगर नहीं होता, यह अपना जीवन चलाने का तरीका नहीं है। आपके जीवन में चाहे जो भी परिस्थिति हो, जो भी हो, आपके जीवन में चाहे जो कुछ हो रहा हो, शायद आप हर चीज कार में पैक करके ही सत्संग में आए हो और आपके पास घर ही ना हो। हो सकता है अगर आप मिशिगन से हो तो।
आप नहीं, ठीक है, आप नहीं, शायद कुछ और हो। जीवन में कई चीजें हो सकती हैं, चाहे जो भी हो। आप अपने जन्म के समय से अभी बेहतर हैं, है ना? आपके पास कुछ नहीं था, अब कम से कम कुछ तो है, तो आपको फायदा ही हुआ है। जीवन की सुंदरता देखिए, आप बिल्कुल खाली हाथ आए थे। चाहे जो भी हो रहा हो, आप फायदे में ही हैं, नुकसान में नहीं हैं, इसीलिए आप शिकायत नहीं कर सकते। हम्म, है कि नहीं? तो अपनी बीमारी को विचारों से मिटाने की कोशिश ना करें, अपने दुखों को विचारों से मिटाएँ। हम्म, अगर आपके दुख मिट गए तो बीमारी हो या सेहत हम देख लेंगे।